नमस्ते मित्रों, जोहार। मैं गंगा महतो खोपोली से आप सबों के बीच में आज एक नई वीडियो के साथ उपस्थित हूँ। आज का वीडियो पिछले वीडियो के भाग के रूप में अगला भाग है, या कहिए ये पार्ट टू है। और जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी इस मुद्दे के ऊपर मेरा वीडियो का सीरीज आएगा, उसी सीरीज के सिलसिले में ये दूसरा भाग आज मैं बना रहा हूँ और आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। पिछले वीडियो में मैंने एक बृहत रूप में लंबे वीडियो के माध्यम से मैंने आप सबों को बताया था और उनमें बहुत सारे क्वेश्चंस किए गए थे और मैंने उनके उत्तर दिए थे और मैंने भी उन लोगों के ऊपर क्वेश्चंस किए थे कि इन इन बिंदुओं पे आप लोगों का क्या राय है। वीडियो जिसने नहीं देखा है उनके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ, आप देख लीजिएगा। उसी वीडियो का अगला पार्ट अभी है और इसके आगे इसी के ऊपर परिचर्चा होगी। पिछले वीडियो में मैंने आदिवासी खेमे से उनके कुछ बुद्धिजीवियों के नाम गिनाए थे। उनमें से जो प्रमुख नाम थे उनमें थे फ्रैंकलिन बाखला साहिब, लक्ष्मी नारायण सिंह मुंडा, गीताश्री उरांव, सालखन मुर्मू। इन जैसे सरीखे बुद्धिजीवी कम लीडर लोग थे जिनकी बातों को ज़्यादा तवज्जो दिया जा रहा है और इनकी बातों को सुन के लोग अनर्गल प्रलाप किए जा रहे हैं। इनमें से जिनका मैं अभी नाम गिनाया, इनमें से सबसे ज़्यादा वेटेज जिनको दिया जा रहा है वो है फ्रैंकलिन बाखला साहिब। इनको इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि ये रांची के एक प्रतिष्ठित महाविद्यालय के हिस्ट्री विभाग के विभागाध्यक्ष रहे थे। तो ये चूँकि एक हिस्ट्री के बड़े जानकार व्यक्ति, विशेषज्ञ व्यक्ति मालूम होते हैं और चूँकि उन्होंने डॉक्टरेट की उपाधि भी ले रखी हुई है, इसलिए इनकी बातों को ज़्यादा तरजीह दी गई, इनकी बातों को ज़्यादा माना गया क्योंकि ये विशेषज्ञ आदमी हैं इसलिए। और उनकी बातों को कोट कर करके विभिन्न प्रकार के और भी बढ़ा चढ़ा के लोग कुर्मियों के खिलाफ में प्रलाप कर रहे हैं। तो आज मैं उन्हीं भाई साहब के जो वीडियो हैं फ्रैंकलिन बाखला साहब का, उस वीडियो के संदर्भ में ही आज मैं जवाब दूंगा, पूरे रेफरेंस के साथ जवाब दूंगा और इसके ऊपर भी और भी जो इर्द गिर्द की बातें होंगी उनका मैं उल्लेख करूंगा। तो सबसे पहले उन्होंने क्या बोला था कुर्मियों को लेकर खास करके, वो वीडियो आप देख लीजिए।
उड़ीसा में है, बंगाल में है, झारखंड में है। सत्रह सौ इकतालीस और छप्पन के बीच में अलीवर्दी खां, जो कि बंगाल के नवाब थे, उनके ऊपर भी मराठा जो सरदार थे, वह रघुजी भोसले, उन्होंने आक्रमण किया था, लेकिन चौथ देकर वो उन्होंने अलीवर्दी खान ने उसे दूर किया।
हम्म।
लेकिन तब तक उड़ीसा, बंगाल, झारखंड और बिहार में कुर्मी लोग सैनिक के रूप में आए थे और बहुत लोग लौटे और बहुत लोग नहीं लौटे।
हम्म।
तो ये पहला फ़ेज़ था। उसके पहले का इतिहास नहीं है। ये लोग दावा करते हैं कि हम लोग वैदिक एज से है, कि हड़प्पा कल्चर से है, ये भी अभी स्थापित नहीं हुआ।
हम्म।
और वे लोग यहाँ पर आए सेकंड फ़ेज़ में, वो था 1832 में जब लॉर्ड विलियम बेंटिक ने अफीम की खेती के लिए, जो कि वो लोग खेतीहर थे और खेती करने में बहुत एक्सपर्ट थे, यहाँ के आदिवासी जो है पगड़ी देकर, अपना धोती देकर भी रिक्वेस्ट किए यहाँ के अंग्रेज़ों को कि हम लोग अफीम की खेती नहीं करेंगे, चूँकि वो बहुत कठिन था।
हम्म। हम्म।
तब जाकर उनको बनारस, यूपी, बिहार आदि से उनको लाया गया। आदिवासियों की ज़मीन को राजा, रातू महाराजा और अन्य के थ्रू से उनको दिया गया और कुर्मियों को दिया गया, उनके लिए तालाब खोदा गया, उनके लिए कुआँ खोदा गया और उससे अफीम की खेती करना शुरू किया।
कुर्मियों को।
दो, दो फ़ेज़ में इनका है।
हम्म।
और वे लोग यहाँ पर ज़रूर कोल विद्रोह हुआ, सब कुछ हुआ, लेकिन उसके बाद भी उनको यहाँ पर शांति से बसाया गया और आज तक वो लोग हैं।
तो फ्रैंकलिन साहब बोल रहे हैं कि कुर्मी लोगों का इतिहास झारखंड में या ये बिहार, बंगाल, उड़ीसा के क्षेत्र में 1741 के पहले नहीं है। बता रहे हैं कि कुर्मियों का दो फ़ेज़ में आगमन होता है झारखंड क्षेत्र में। पहला आगमन का काल बता रहे हैं 1741 में, जब मराठा सरदार राघोजी भोसले के नेतृत्व में मराठाओं का बंगाल के ऊपर आक्रमण होता है। और ये आक्रमण बाखला जी सत्रह सौ छप्पन बता रहे हैं, चार साल ज़्यादा चले गए, लेकिन ये दस साल का आक्रमण होता है 1741 से लेके सत्रह सौ इक्यावन तक। इस दौरान ये आक्रमण का काल होता है। और ये कहते हैं कि इस फ़ेज़ वन में जो कुर्मी सैनिक, कुनबी सैनिक मराठा सरदार राघोजी भोसले के नेतृत्व में आए थे, उनमें से बहुत लोग वापस अपने देश, अपने राज्य, मराठा साम्राज्य में लौट गए और बहुत से लोग उसी क्षेत्र में मानभूम और उड़ीसा, बंगाल और छोटा नागपुर के क्षेत्रों में बस गए।
इससे पहले कुर्मियों का कोई इतिहास नहीं है झारखंड में। मतलब इन्होंने एक बाउंड्री लाइन खींच दिया। जैसा मैं पिछली वीडियो में बात कर रहा था कि भाई कोई बाउंड्री लाइन तो हमें बता दो, तो बाखला साहब जो विभागाध्यक्ष रहे हैं सेंट जेवियर कॉलेज के, उन्होंने एक बाउंड्री लाइन हमें खींच के दे दिया कि 1741 के पहले झारखंड में कुर्मियों का कोई इतिहास नहीं है। उनकी बातों को जब कुर्मी शब्द बोलते हैं, कुर्मी नहीं बोल रहे हैं, तो कुर्मियों का कोई इतिहास नहीं है और उन कुर्मियों में ये सारे कुर्मियों को सम्मिलित कर लेते हैं। तो इनने एक लाइन खींच दी 1741। 1741 के पहले कोई नहीं था। 1741 में राघोजी भोसले महाराज सरदार के नेतृत्व में महाराष्ट्र के कुनबी लोग सैनिक के रूप में वहाँ जाते हैं और वहीं पे बस जाते हैं। बहुत लोग बस जाते हैं, पूरे का ये नहीं बोल रहा है कि कुछ लोग चले गए, कुछ लोग इधर ही रह गए। पहला मैं इसी बात को अभी यहाँ पे रोकता हूँ। दूसरा फेज ये बता रहे हैं कि लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा 1832 में अफीम की खेती के लिए यूपी और बिहार के कुर्मियों को यहाँ के आदिवासियों के ज़मीन को इन्हें दिया गया और उनमें इनको अफीम की खेती के लिए लगाया गया। तो 1832 तो बहुत बाद का चीज़ है। इनका मैं सिर्फ 1741 बोले हुए हैं कि 1741 के पहले यहाँ पे कोई कुर्मी नहीं था, कोई वजूद नहीं था, तो ये दावा नहीं कर सकते हैं कि ये झारखंड के पुराने वासी हैं और इन्होंने उरांव और मुंडाओं को बसाया है। चलिए बाखला साहब, मैं आपकी इस बात को अपने कुछ उदाहरण के साथ में यहाँ पे विरोध कहिए या आपके तर्क के विरोध में अपनी बात रख रहा हूँ। आपने बताया कि 1741 के पहले नहीं है कुर्मी झारखंड में। अब मैं 1741 के पहले का आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ। ये मंदिर देखिए आप, सोना पहाड़ी मंदिर, द्वारसिनी मंदिर, हमारे गिरिडीह जिला के बेको गांव में, बेको मौजा है बहुत बड़ा, बेको मौजा में, बेको गांव से सटा हुआ है, यहाँ पे द्वारसिनी मंदिर है, जिसको हम लोग जनरल रूप में सोना पहाड़ी मंदिर बोलते हैं। बहुत फेमस जगह है ये। इनमें कहें तो अगल बगल के जितने 8-10 डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ तक कि बंगाल से भी श्रद्धालु लोग यहाँ पे आते हैं, अपनी मन्नत मांगते हैं, वो श्रद्धा है उनकी।
आपके लिए बता दूं कि इस मंदिर के जो पुजारी हैं वो कुड़मी समुदाय के हैं, महतो हैं। इस मंदिर की स्थापना जो वर्ष है इसके ऊपर आप ध्यान दीजिए, स्थापना वर्ष सोलह लिखा हुआ है। सोलह में दयाल चौधरी के द्वारा ये स्थापित है। आप वर्ष पे जरा गौर करिए। और दयाल चौधरी कौन थे इसके रेफरेंस में भी आपको कुछ बातें बताता हूँ। रामगढ़ के राजा दलेल सिंह, आप इनका भी कार्यकाल देखिए, 1677 ईस्वी। 1677 ईस्वी में दयाल चौधरी बेको मौजा से ये जमींदारी का काम करते थे और टैक्स कलेक्शन का काम करते थे। मालगुजारी के रूप में दयाल चौधरी बेको मौजा से रामगढ़ को मालगुजारी भेजते थे। दलेल सिंह 1677, वहाँ पे स्थापना होती है सोलह वो आदमी मालगुजारी के तौर पे बेको मौजा का देते हैं रामगढ़ को। मालगुजारी के तौर पे क्या देते हैं? तो मालगुजारी के तौर पे दस बोझा चौप मालगुजारी के तौर पे रामगढ़ राजा को भेजा जाता था। चौप से संबंधित आप यहाँ ये पकड़िए कि सोन जो होता है या जूट जिसे कुदरुम से निकाला जाता है, कि दस बोझा चौप भेजा जाता था रामगढ़ राजा को। दयाल चौधरी के वंशज अभी भी वहाँ हैं और दयाल चौधरी के वंशज लोग ही उस मंदिर के परंपरागत पुजारी रहे हैं और अभी तक हैं। दयाल चौधरी का गोष्ठी नंगटुआर है। इस पर भी गौर करिए कि जी हमारे इक्यासी गोष्ठी जो होते हैं उनमें नंगटुआर एक अस्सी इक्यासी में से एक है, तो वो गोत्र इन लोगों का नंगटुआर है। दयाल चौधरी जब बेको गांव की स्थापना करते हैं, बेको पूरा जंगलों से घिरा हुआ क्षेत्र था। बेको में जब दयाल चौधरी आते हैं तो अपने साथ में, आपको देखिए नाम गिनाता हूँ, अपने साथ में केला नाया, नाया हम लोग जो पूजा करते हैं आपके इधर रांची इधर पहान बोलते हो, हम लोग नाया बोलते हैं, वो केला नाया को लाता है पूजा करने के लिए। दूसरा लाता है चंदू घासी यानी गोड़ाइत, कि पूरे गांव को जो डाकने का काम करता है, संदेश वाहक का जो काम करते हैं, वो चंदू घासी को साथ में लाते हैं। तीसरा जो लाते हैं उनका नाम होता है बोधि राउत। बोधि राउत को लाया जाता है कपड़ा बुनने के लिए, ये बुनकर थे।
इन तीनों के साथ में बेको आते हैं अपने और लोगों के साथ में और यहाँ एक विलेज स्थापना करते हैं, उनका नाम बेको होता है। और देखिए आश्चर्य बोलिए कि यहाँ जब गांव स्थापना के बाद जो अपने मड़े का जो स्थापना करते हैं, उन मड़े में जो देवता बैठते हैं हमारे, उनका नाम भी देते हैं दुआरसिनी। कुड़मियों के देवाभूता के बारे में आप जब जानिएगा तो हमारे हर एक दिशा के लिए अलग अलग हमने राई रा, राइया को हमने स्थापित किया हुआ है। दुआरसिनी जो हमारा देवता है वो दक्षिण पश्चिम का देवता है, तो दक्षिण पश्चिम के दिशा में दुआरसिनी को बैठाया जाता है। आपको बहुत सारे कुर्मी गांवों में ये देखने को मिलेगा, आप विजिट करिए। और जहाँ से आप आने की बात कर रहे हैं, मतलब सत्रह सौ इकतालीस और कहाँ सोलह सौ तिरसठ, मतलब सीधा सीधी अस्सी साल का फासला है। अस्सी साल मतलब दो पीढ़ी का फासला है। दो पीढ़ी के फासला में नंगटुआर भी मिलता है, दुआरसिनी माँ भी मिलती है, उनकी पूजा होती है, स्थापना दयाल चौधरी के द्वारा होता है, पूजा नाया के लिए वहाँ रखा जाता है, महतो मेन मुख्य होते हैं। क्या ये विलेज सिस्टम महाराष्ट्र में है? होगा ही नहीं, क्योंकि सत्रह सौ इकतालीस कहाँ है और सोलह सौ तिरसठ कहाँ है। और सोलह सौ तिरसठ बोल देने से खाली सोलह सौ तिरसठ में तो मंदिर की स्थापना होती है। तो दयाल चौधरी का जन्म कब हुआ होगा? दयाल चौधरी का जन्म अगर हम मोटा मोटी भी पकड़ दे कम से कम चालीस साल पहले और लेके जाएंगे, क्योंकि एक ऐसा आदमी अपने युवा अवस्था में से देवाभूता की स्थापना नहीं कर सकता, इसलिए हम मोटा मोटी मान के चले कि चालीस साल से ज़्यादा ही होंगे। सोलह सौ तिरसठ में जब स्थापना कर रहे हैं तो चालीस साल और पीछे जाइएगा, सोलह सौ बीस के आसपास में इसका जन्म काल चला जाएगा। सोलह सौ बीस में जिनको आप शिवाजी के वंशज बोल देते हो, अरे शिवाजी का खुद जन्म सोलह सौ तीस ईस्वी में होता है और उनके सैनिक तो भाई सत्रह सौ इकतालीस में आते हैं और कहाँ सोलह सौ बीस जा रहा, हम सौ साल पीछे चले गए। कैसे इनको? अब आप ये बताइए कि यहाँ इनको मराठा लाए या कौन लाया? किस बेसिस पे आपने डॉक्टरेट करी, किस बेसिस पे आप विभागाध्यक्ष बने हुए बैठे हुए हैं और कैसी कैसी गहल बलियां करके आप लोगों को गुमराह करते हैं। आपने लगता है रांची के या लंदन के किसी वातानुकूलित हॉल में बैठ के अपना झारखंड का इतिहास आपने लिख के बता दिया। कुर्मी सत्रह सौ इकतालीस के पहले थे ही नहीं।
वो लेके आए हमें मराठा वाले, जिनका मैं अभी उदाहरण दे रहा हूँ, उससे पहले करीब सौ साल पहले का मैं उदाहरण दे रहा हूँ, एक सिर्फ उदाहरण के तौर पे आपको बता रहा हूँ कि सत्रह सौ इकतालीस के पहले, सौ साल पहले हमारे यहाँ बसाहट को निश्चित रूप से देखा जा सकता है। फिर आप इतनी आत्मविश्वास के साथ में कैसे बोल देते हैं कि सत्रह सौ इकतालीस के पहले कोई कुर्मी था ही नहीं यहाँ पे? भाई, आपकी विद्वता को लेवल को कहीं ना कहीं आपके ही वक्तव्यों द्वारा, आपके लिखे गए थीसिसों के द्वारा प्रश्न चिन्ह लगाता है। झारखंड की अस्मिता और झारखंड के जो समरसता की जो बात होती है, उसमें कहीं ना कहीं आप लोग सेंध मारने का काम करते हैं, उसे तोड़ने का प्रयास करते हैं आधारहीन बातें करके। चलिए इसमें हम और भी आगे बात बढ़ाते हैं। सत्रह सौ इकतालीस में राघोजी भोसले आते हैं बंगाल में। उस टाइम पे बंगाल के नवाब अली वर्दी खां थे, बूढ़े हो चुके थे। दस साल तक लगातार आक्रमण होता है मराठों का। थक हार के सत्रह सौ इक्यावन ईस्वी में एक ट्रीटी यानी संधि को विवश हो जाते हैं बंगाल के नवाब, और ये संधि रखा जाता है कि स्वर्णरेखा नदी है उसके पार आपका हो गया यानी मराठा साम्राज्य में, और स्वर्णरेखा के इधर जो पार्ट है यानी बंगाल का, वो हमारे ही अधिकार क्षेत्र में रहेगा और इसके लिए आपको चौथ दिया जाएगा, यानी रेवेन्यू का 25 परसेंट यानी एक चौथाई को ही चौथ बोला जाता था। तो उस हिसाब से रेवेन्यू सेट होता है बारह लाख रुपये। बारह लाख रुपये मराठाओं को देने का संधि होता है या शांति वार्ता उसको कह लिए स्थापित करने लिए की जाती है। और इससे पहले जिस कारण से आक्रमण होता है कि उससे पहले तीन साल का बकाया यानी बत्तीस लाख रुपये वो भी चुकाया जाता है। और इसके बाद स्वर्णरेखा नदी के इधर और इनका शासन और पूरा उड़ीसा के इधर छत्तीसगढ़ होते हुए नागपुर महाराष्ट्र तक ये पूरा राघोजी भोसले यानी मराठाओं सरदारों के सरदारों के अधीन में। और ये सिलसिला चलता रहता है सत्रह सौ अंठावन तक में, जब तक अंग्रेज हरा ना देते हैं नवाबों को। ये हारते कब हैं? सत्रह सौ सत्तावन में, जब पलासी का युद्ध होता है। पलासी का युद्ध भारतीय इतिहास में एक समझिए एक माइलस्टोन के तौर पे है। माइलस्टोन इसलिए है कि इस पलासी के युद्ध ने ही अंग्रेजों को, ब्रिटिश राज को स्थापित करने में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
उसके बाद सत्रह में जब ये लोग बंगाल के नवाब लोग अंग्रेज़ से परेशान होकर अब उनके जो एलाए रहते हैं फ्रेंच लोग, उनसे जब इनका कट जाता है, अपनी राजधानी बिहार तरफ़ शिफ्ट कर लेते हैं, वहाँ पे भी चले जाते हैं अंग्रेज़। और उनके बाद सत्रह के बाद सत्रह ईस्वी में बक्सर की लड़ाई होती है और उसमें नवाब लोग जब हार जाते हैं तो पूर्ण रूप से अंग्रेज़ों के कब्जे में ये सारा क्षेत्र आ जाता है। 12 अगस्त 1765 को शाह आलम द्वितीय के द्वारा अंग्रेज़ों को ये जो पूरा बंगाल का क्षेत्र था, अभी आज के डेट में देखें तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, ये सम्मिलित रूप से सारा जो दीवानी का पावर था वो अंग्रेज़ों को दे दिया जाता है। और तब से ही जब ये अपने टैक्स वसूलने के सिलसिले में अपने लॉज के लिए हुए जंगल महल के क्षेत्रों में जब प्रवेश करते हैं, तब यहाँ लोकल लोगों द्वारा, लोकल ट्राइबल पीपल के द्वारा एक विद्रोह का आगाज़ होता है, जो एकदम सिलसिला चलते रहता है। यानी सत्रह सौ पैंसठ से जो शुरू होता है वो उन्नीस सौ पाँच तक चलते रहता है, जब तक वो सी एन टी नहीं हो जाता, लास्ट का जो बिरसा मुंडा का आंदोलन होता है। तो सत्रह सौ पैंसठ लेकर उन्नीस सौ पाँच तक ये सारा संघर्ष का इतिहास रहा है। इस झारखंड क्षेत्र में, छोटा नागपुर के क्षेत्र में हमेशा ये उथल पुथल भरी यहाँ पे स्थिति रही है अंग्रेज़ों के शासनकाल के द्वारा। इसी शासनकाल के जब आगे बात बढ़ती है तब ये बता रहे हैं कि दूसरे फेज में अंग्रेज लोग 1832 में लॉर्ड विलियम बेंटिक के नेतृत्व में इन्हें इन्हें मतलब कुर्मियों को यूपी और बिहार से लाया जाता है अफीम की खेती के लिए, जैसा कि आप वीडियो में सुन चुके हैं। और फिर कोल विद्रोह होता है, फिर वो चीज़ें अफीम की चीज़ें ख़त्म हो जाती है। ये मोटा मोटी एक आपको मैंने एक इतिहास बता दिया। अब इस पर कुछ गौर करने वाली बातें। 1741 में हम आए यहाँ पे, उनके अनुसार बातें मानते हैं। हम तो सैनिक थे, हमारे साथ में तो हमारे बीवी बच्चे नहीं आए ना लड़ाई करने के लिए। और चूँकि देखिए मराठों का आक्रमण का बात करिएगा, वो तो बड़े खतरनाक तरीके से आक्रमण करते थे, उनसे लोकल लोग बहुत परेशान थे। तो भाई इन खतरनाक लोगों को अपनी बेटियां कौन दिया, जिससे आज जो क्षेत्र में जो दिखता है इतनी बड़ी आबादी और इतने बड़े समुदाय का निर्माण कैसे हो जाएगा।
दूसरी बात है कि ये ऐसे साम्राज्य से संबंध रखते थे जिनका प्रभुत्व लगभग पूरे भारत में हो चुका था, एकदम अफगानिस्तान तक, पाकिस्तान तक, और इधर दक्षिण में कर्नाटक, आंध्र प्रदेश तक। इनके हर जगह पे सैनिक गए, कब्जे किए और अपने अनुसार जो इनका टैक्स का जो चौथ का सिस्टम रहता था वो अप्लाई करते थे। तो इतने एक महान साम्राज्य के सैनिक होते हुए अपनी विरासत को भूल जाएंगे? अरे वो गर्व से बताते हैं भाई कि हम मराठा साम्राज्य के लोग हैं, वो क्यों इस चीज़ को भूल जाएंगे? और केवल भूलने की बात नहीं है, जब कहीं भी किसी का इतनी बड़ी आबादी का समूह है वो अचानक से अपनी भाषा को विस्मृत कर बैठेगा, ये कहीं से भी लॉजिकल लगता है क्या? लॉजिकल क्यों नहीं लगेगा? मैं आपको इसका और उदाहरण देता हूँ। आप ये देखिए, जो लिस्ट है, विभिन्न राज्यों में मराठी स्पीकिंग पीपल कितने हैं उनकी लिस्ट है। तो जहाँ पे भी मराठे सैनिक गए, मराठे लोग गए, वहाँ पे अपनी भाषा और संस्कृति को लेके गए और उसे बना के भी रखे। इतिहास भी यही कहता है कि अगर मास में, समूह में किसी का कहीं पे पलायन होता है तो अपने साथ में वो पूरा जिस क्षेत्र में बसते उस चीज़ को वहाँ पे लेके जाते हैं। वो पूरा समूह एक वाहक होता है उस संस्कृति का, जहाँ जिस पहले जहाँ पे वो रहते थे। तो कुड़मी लोग मराठी बोलना भूल गया झारखंड में आके, बंगाल में आके। ये लोग कुछ ही सालों में एक नई भाषा का जन्म दे देते हैं, कुड़माली का। ये संभव लग रहा है? कुछ तो मिलना चाहिए। अब जरा लिस्ट देखिए, बंगाल में 0.02, झारखंड में 0.02, उड़ीसा में 0.03। ये लोग अभी ये 2011 का है, तो परसेंटेज इनका इसलिए इतना दिखा रहा है, जीरो इतना नहीं, मतलब इतना इतना सा दिखा रहा है वो इसलिए क्योंकि नौकरी के सिलसिले में ये लोग वहाँ पे बसे। अब अब इस इस पे भी ज़रा गौर करिए कि नौकरी के सिलसिले में आज के डेट में इतने बड़े समूह के साथ वो रहते हैं, भले दो चार परिवार ही होंगे, लेकिन फिर भी ये अपनी भाषा को नहीं भूले, मराठी स्पीकिंग पीपल हैं। और ये इतना बड़ा समूह जिसका आप बात करते हैं वो आएगा और अपना भाषा भूल जाएगा, विस्मृत कर बैठेगा। अठारह सौ बहत्तर में डाल्टन साहब आते हैं, कुड़माली का जिक्र करते हैं। उसके बाद अठारह सौ बिरासी में लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया होता है ग्रियर्सन के नेतृत्व में, वो भी कुड़माली का जिक्र करते हैं। तो अरे भाई हम अठारह सौ बहत्तर का भी पकड़े तो सत्रह सौ चालीस मतलब सौ साल में लोग भाषा भूल गया, बराबर। और अभी कुछ बहुत सालों बाद में भी ऐसे ऐसे परिवार हैं जो उधर जो क्षेत्र हैं वो अपनी भाषा नहीं बोले, भले एक परिवार का ही लोग क्यों ना हो।
इसका और भी आप उदाहरण पकड़िए, जो आप लिस्ट देखिए, झारखंड, बंगाल, उड़ीसा के अलावा कहाँ कहाँ पे इनकी भाषा और तरीके से बोली जाती। आप ज़रा फोटो को देखिए, कर्नाटका में 5.38 परसेंट, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में 2.8 परसेंट, छत्तीसगढ़ में 0.56 परसेंट, गुजरात में 3.52 परसेंट, एम पी में 2.7 परसेंट, गोवा में 12.89 परसेंट। इनकी जो प्रतिशत है इन राज्यों में ज़्यादा क्यों है? क्योंकि मराठे सैनिक इन राज्यों में गए थे, कर्नाटक में गए थे अपने जो साम्राज्य को एक्सपेंशन के दौर में। वहाँ इनकी संख्या आज भी बोली बहुत ज़्यादा है, बोली जाती है, क्योंकि वो लोग वहीं पे ठहरे, वहीं अपनी भाषा संस्कृति किसी को नहीं भूले हैं। गणेश उत्सव बहुत धूमधाम से मनाते हैं, भाषा भी बड़े गर्व के साथ बोलते हैं। आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश में जो हैदराबाद के ये निजाम वगैरह से इन लोगों का जो चलते रहता था, उस दौरान बहुत सारे वहाँ जा सैनिक जाके बसे, तो वहाँ पे भी मराठी बोली जाती है। गुजरात में भी वही है। एमपी नागपुर जब बोलेगा वही जिस राजा की बात आप करते हैं राघोजी भोसले, वो नागपुर के गोंड राजा बुलंद शाह को हरा के नागपुर को अपने कंट्रोल में लेते हैं। आप देखिए कि ये नागपुर में कितनी मराठी बोली जाती है, सेकंड राजधानी है महाराष्ट्र का। उसी के क्रम में जब आगे रायपुर तरफ जाते हैं, छत्तीसगढ़ में वही परसेंटेज दिखता है। एमपी ग्वालियर जो इलाका है, खास करके इंदौर का इलाका है, वहाँ भी मराठी स्पीकिंग पीपल बहुत ज़्यादा है। क्यों है? क्योंकि वही मराठी सैनिक लोग वहाँ जाके गए थे। और बड़े आश्चर्य की बात होती है कि जब इतनी बड़ी कुर्मी की आबादी है, जो सबसे बड़ा कंस्टिट्यूट करो सिंगल बड़ी आबादी उस क्षेत्र की है, और वो अपनी भाषा भूल जाते हैं। अरे भाई, दूसरे राज्यों में गए, वहाँ अपनी भाषा को नहीं भूले, लेकिन जैसे झारखंड आते हैं तो गजनी बन गए हमारे महाराष्ट्र के कुनबी लोग, वहाँ जाके अपनी भाषा भूल कर एक नई भाषा का जन्म दे दिए, कुड़माली का। तो बाखला साहेब, आपकी ये बातें कहीं से भी तर्कसंगत लगती हैं? आपके मैंने तर्क को काटने के लिए ही मैंने दयाल चौधरी का उदाहरण दिया, जो करीब आपके सो कॉल्ड राघोजी भोसले के आने के पूर्व मैंने करीब दो पीढ़ी का नाम बता दिया, वहाँ पे ये रहते थे। हमारा जो विलेज सिस्टम है, आपको बोलता हूँ कि कोई भी कुर्मी गाँवों में चले जाइए तो कुर्मी एक कृषक जाति है, सेंटर में है, और उनके जो सहायक जातियाँ हैं उनको बसाया गया है। कमार हो, खासी हो, कुम्हार हो, नाई हो, नया हो, ये सारे वर्गों को जो हमारे कृषि कार्य को स्मूथली चलाएं, इसके लिए इनको यहाँ पे बसाया गया है।
और उसी क्रम में दयाल चौधरी का जिक्र मैंने किया है, सारा वंशावली और उनका इतिहास वहाँ के बेको मौजा के लिए लिखा गया है। और बेको मौजा झारखंड के गिरिडीह जिला के सबसे बड़े मौजा में से उनकी गिनती होती है। आपके रेफरेंस के लिए और बता दूं कि 1912 में वही दयाल चौधरी और एक तेली के बीच में, जो तेली को बसाया गया था वहाँ पे, उनके बीच में ज़मीन के एक पट्टे को लेकर लड़ाई झगड़ा होती है। वो हजारीबाग कोर्ट में जाता है 1912 में, और वहाँ पे जो लोगों को बसाया गया था दयाल चौधरी के द्वारा, उनके वंशज लोग ही गवाही देता है कि पहला आदमी यहाँ का दयाल चौधरी जी थे, और उसके बाद उनको वहाँ का खूटकट्टीदार माना जाता है। खूटकट्टीदार से आप बहुत अच्छे से परिचित है कि खूटकट्टीदार किनको बोला जा सकता है। वो खूटकट्टीदार दयाल चौधरी जी थे। उनका मैंने सोलह सौ तिरसठ द्वारा उनका जो मंदिर बसाया गया था, अभी भी, अभी क्या दिनों दिन उनकी प्रतिष्ठा बढ़ते ही जा रही है, श्रद्धालुओं की संख्या बढ़ती जा रही है। उनके जो पुजारी हैं आज भी उनके वंशज के लोग ही वहाँ पे हैं। अब ज़रा पता करिए, आपके मैंने इस रेफरेंस को काट के लिए बोला है, तो आप जी आधारहीन बातें करते हैं और यहाँ रे वहाँ की पता नहीं लंदन से और यहाँ के विभागाध्यक्ष बन जाता है। आपके नाम से ही एक साजिश की जैसी बू आती है कि फ्रैंकलिन है, और ये हम लोग के विषय में कैसी राय रखते हैं और किस प्रकार की राय रखते हैं और ये लोगों को गुमराह करने का काम कैसे करते हैं। या ये लोग सोचते हैं कि हम पढ़े लिखे हैं, हम डॉक्टर हैं, मेरे नाम का अगर डॉक्टर लगा हुआ है तो हम जो कुछ भी बोल देंगे वो सही हो जाएगा। हम जो बोल रहे हैं उसका कोई आधार नहीं है। आप जो बोल रहे हैं पूरा आधार के साथ बोल रहे हैं। आप ये जो कोट करते हैं कहाँ से करते हैं? किसी ने लिख दिया, उनको बोल दिया, आपने थीसिस लिख दिया, आप डॉक्टर बन गए। और यहाँ जो सामने सब कुछ दिखता है विलेज सिस्टम, वहाँ पे उनकी वंशावली दिखती है, उनके जजमेंट से सारा कुछ दिखता है, वो आपको दिखाई नहीं देता, वो आपके सबूत की दरकार नहीं है। जिस 1620 के आसपास में जब शिवाजी महाराज का जन्म भी नहीं होता है, अंग्रेज का भारतीय भूभाग में कोई कंट्रोल नहीं होता है, ये सिर्फ एक व्यापारी के तौर पे रहते हैं बंगाल में, जिनको यहाँ व्यापार करने के लिए बंगाल के नवाब को टैक्स देना पड़ता था, तब कि यहाँ के ये फ्रीली व्यापार कर सके। और जब इनका भारतीय भूमि में भारतीय कंट्रोल सिस्टम यानी प्रशासनिक वे में जब इनका कब्जा होता है तो कब होता है? सत्रह सौ सत्तावन के बाद फुल्ली मिलता है सत्रह सौ पैंसठ में। तो सत्रह सौ पैंसठ के बाद इन लोगों का ये होता है। तो आप हमको कैसे बोलते, दोनों थ्योरी आपकी यहाँ फेल हो जा रही है। भाई जिस शिवाजी के वंशज आप बोलते हैं उनके जन्म के पूर्व का मेरा यहाँ गांव दिख रहा है। दूसरा, अंग्रेज हमको लाए थे। तो अरे अंग्रेज सत्रह सौ पैंसठ के बाद कहाँ सोलह सौ बीस का हम आसपास आप बात, आपको बात बता रहे हैं। अगर सोलह सौ तिरसठ का ही पकड़े तो हम अस्सी साल पहले का आपको बात बता रहे हैं। ये इतनी पीढ़ी है, इनको कौन लेके आया भाई? हमारी प्राचीनता को आप नकार नहीं सकते। और आप जो उलूल जुलूल बातें करते हैं और ख़ास करके अपने समुदायों और एक विशेष विचारधारा और एक वेस्टर्न चीज़ों को जो आप पकड़ के चल रहे हैं उनको खुश करने के लिए ऐसे ही तोड़ मरोड़ के बातें आप जो बोलते हैं, ये आपका ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। अब आप लोग जितने सवाल करेंगे, अगर आप एक उंगली हमारे तरफ कर रहे हैं तो भाई चार उंगली आपके तरफ है और आपकी प्राचीनता ना, आपकी आधुनिक काल का आगमन भी आपके ऊपर प्रश्न करेगा कि हमें नवीन साबित करने के लिए आप नवीनतम ना हो जाओ। आप इस चीज़ का ख्याल करिए। अभी तक मुझे किसी भी आदिवासी भाई बंधु जो हैं वहाँ पे किसी से किसी का शिकायत नहीं है। आप लोगों का शिकायत और हमारा इतिहास खोदन के ऊपर जो आपका कार्य चल रहा है, थीसिस चल रहा है, ये ज़्यादा दिन चलने वाला नहीं है। आप हमें जितना उंगली करोगे, आपके इतिहास के ऊपर भैया रक्सर काढ़ा चलेगा, जिसमें बहुत सारा पानी निकलेगा जिसको आप थाह नहीं पाइएगा। तो ये जो वीडियो था स्पेशली फ्रैंकलिन बाखला साहब को समर्पित था। आप इन चीज़ों को, मेरे वीडियो को अगर किसी माध्यम से पहुंच जाता है तो ये ज़रूर सुने। अगले अन्य पार्ट में जो और भी अनर्गल बातें होती है उनको प्रूफ, प्रूफ के साथ में आप लोगों के बीच में रखूँगा। तब तक के लिए नमस्कार, जोहार, जय हिंद, जय झारखंड।